हेलो, मैं अभिषेक और आप देख रहे हैं prime course YouTube channel. Engineering mechanics course में मैं लीवर पे प्रॉब्लम स्टार्ट करने जा रहा हूँ। इसका थियरी मैं बता चुका हूँ और वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है प्रॉब्लम स्टार्ट करने से पहले। अगर वो नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके देख सकते हैं और तब आके प्रॉब्लम कीजिए तो और अच्छे समझ में आएगा। इस वीडियो में हम ये प्रॉब्लम नंबर वन देखते हैं जो लीवर पे है। A crank ABC with tension T, the lever weight 0.4 newton per mm as shown in figure. ये डिटेल है लीवर का। Determine the tension developed in the spring when a load of 200 Newton is applied at A. ये पॉइंट ए है, इस पे 200 न्यूटन का फोर्स अप्लाइड है। ये स्प्रिंग है, इसमें टेंशन क्या होगा वो हमें फाइंड करना है। और ये जिस पॉइंट पे स्प्रिंग अटैच है और पॉइंट बी तक, मीन्स जिस पॉइंट पे ये आपका फलक्रम है, या बोल सकते हैं आप रिजिड सपोर्ट, उस पॉइंट के बीच का डिस्टेंस है 200 mm और पॉइंट ए से पॉइंट बी तक का डिस्टेंस है आपका 400 mm। और आपको फाइंड क्या करना है, टी। तो मैंने आपको थियरी में बताया था कि अगर ये कोई आपका फलक्रम है और ये आपका लीवर है, इस पॉइंट पे कोई एक इफेक्टिव लोड है जो पी न्यूटन का है और इस पॉइंट पे एक आपका अप्लाइड, अप्लाइड लोड है जो डब्लू, जिसको हम लेते हैं अप्लाइड लोड, और यहाँ से यहाँ तक मीन्स यहाँ से यहाँ तक length between fulcrum and effort load जो ए है, और यहाँ से यहाँ तक length between fulcrum and applied load is B. ये आपका ए हो गया, ये आपका बी हो गया। तो पी क्या है आपका एफर्ट लोड और डब्लू क्या है आपका अप्लाइड लोड।
ये है आपका distance between fulcrum and effort load और बी है आपका distance between way fulcrum and applied load. तो इसमें बताया था कि आप मोमेंट अबाउट फलक्रम, फलक्रम पे एक पॉइंट ले लीजिए एफ, कैपिटल एफ, तो moment about F equal to zero कर दीजिए या taking moment about F and equating same, दोनों स्टेटमेंट आप लिख सकते हैं, moment about F equal to zero और taking about moment, taking moment about F and equating the same, ये दोनों चीज़ में से आप कोई भी एक लिख दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो moment about F equating the zero and equating with zero, तो क्या होगा आपका P into A equal to W into B, ये मैं आपको बताया था इक्वेशन, ये थियरी में बताया था। तो मैं यहाँ पर दो मिनट बता दिया थियरी, और मैं उस वीडियो में मैं कम से कम दस मिनट लिया हूँ इसको समझाने के लिए, तो उसमें काफ़ी अच्छे से मैं बताया हूँ। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि आप थियरी वाला एक बार ज़रूर देखिए प्रॉब्लम करने से पहले। अब हम सेम कंसेप्ट यहाँ इस प्रॉब्लम में हम यूज करते हैं। तो हम मोमेंट अबाउट बी फाइंड करेंगे, moment about B equal to zero, ठीक है। तो हम बी पॉइंट पे मोमेंट फाइंड कर रहे हैं, तो एक है हमारा 200 न्यूटन का फोर्स और ये हो गया उसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस, और ये है, ये जो फोर्स है परपेंडिकुलरली है ये ए बी पे, तो 200 इंटू 400, ये डिस्टेंस है 400, और इसके साइन क्या होगा, ये आपका मैं बताया था कि आपको साइन कन्वेंशन यूज करना है और कैसे साइन कन्वेंशन यूज करना है। ये एंटी क्लॉकवाइज है तो आपका माइनस हो जाएगा। मैं बताया था आपको क्लॉकवाइज ऑलवेज पॉजिटिव लेना है और एंटी क्लॉकवाइज निगेटिव लेना है, तो ये निगेटिव में है तो इसलिए माइनस। अब है आपका एक टी, ये जो टेंशन स्प्रिंग में डेवलप हो रहा है इसी टी को हमें फाइंड करना है, तो टी डेवलप हो रहा है ये टेंशन, तो होगा आपका minus T into two hundred. Two hundred क्या है, इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस है।
एक्चुअली ये प्लस होगा क्योंकि ये क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज है, निगेटिव, निगेटिव नहीं होगा, ये क्लॉकवाइज, ये इस तरह से आ रहा है, इस तरह से। मैं आपको बताया था कि जिस पॉइंट पे फोर मोमेंट निकालना है, फोर्स को उस तरफ लेके जाइए, फोर्स के डायरेक्शन को उस तरफ लेके जाइए, फोर्स के डायरेक्शन क्लॉकवाइज है और बी पॉइंट पर निकालना है तो बी पॉइंट में हम जिस तरह से आ रहे हैं तो ये क्लॉकवाइज आ रहा है, तो इसलिए प्लस होगा। और एक और फोर्स है, ये वेट ऑफ लीवर का जो पॉइंट फोर न्यूटन पर एम एम है, तो पॉइंट फोर न्यूटन पर एम एम को न्यूटन में कन्वर्ट करने के लिए आप वेट ऑफ, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, weight of lever equal to point four into four hundred equal to one sixty newton. तो weight of lever one sixty newton हुआ। और ये वन सिक्सटी न्यूटन कहाँ एक्ट करेगा, ये एग्जैक्ट सेंटर पे एक्ट करेगा, वन सिक्सटी न्यूटन, 160 न्यूटन। तो इसका कैसे साइन कन्वेंशन माइनस होगा प्लस होगा, इसको कैसे डिसाइड करेंगे? जो जिस डायरेक्शन में ये फोर्स है उस डायरेक्शन में आप बी तक लेके जाइए, तो ये इस तरह से आ रहा है कुछ एंटी क्लॉकवाइज, तो minus one sixty into two hundred equal to zero, ठीक है। अब जब इसको सोल्व कीजिएगा तो कुछ इस तरह से होगा, टू हंड्रेड इक्वल टू दोनों तरफ इक्वेट कर दीजिए, one sixty into two hundred plus two hundred into four hundred, minus को इस तरफ लेकर आइएगा तो प्लस हो जाएगा। तो इसको सोल्व करने के बाद आपका टी का वैल्यू आता है 200 न्यूटन। आप कैलकुलेट कर सकते हैं, टी का वैल्यू 200 न्यूटन आएगा। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है, जो मैं फर्स्ट क्वेश्चन था इसलिए मैंने सिंपल लिया, और थोड़ा थोड़ा डिफिकल्टी मैं डिफिकल्ट क्वेश्चन लूँगा जब नेक्स्ट प्रॉब्लम करूँगा तो। तो इस वीडियो में इतना ही, और आपको बताना है कि ये वीडियो कैसा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ Like कीजिए और कमेंट में इस वीडियो के बारे में फीडबैक ज़रूर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और चैनल Subscribe करने के लिए यहाँ पर क्लिक कीजिए। थियरी वीडियो देखना है तो यहाँ पर क्लिक कीजिए और प्रॉब्लम नंबर टू देखना है तो यहाँ पर क्लिक कीजिए। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।